नमस्कार मैं कोस्तोबानी पाठक एक बात फिर अपलेंगे शामने आगया हूं एक नए ब्लॉग को देखे हैं हम तरका अपने के देखते रहते हैं और विश्चाथ के बारे में बता रहे हैं और यह रोचक जानकारी हम को दे रहे हैं यह हम बहुत पसंदा रही है मित्रो आज मैं आपको चिंगम के इतियास के बारे में बताऊंगा चिंगम का इतियास बहुत पुराना है मित्रो अभी भी लोग बाग ऐसा समझते हैं कि चिंगम भारत में बना और या तो यह गहूं से बनाया गया है या फिर यह शुर की चर्वी से बना हुआ है मित्रो वास्तविक्ता तो यह है चिंगम का इतियास बाहर से है मित्रो चिंगम की काहनी 21 वर्षी है नौजवान युवक की है जो की बहुत गरीब था वह जाडियां काटता था जहां उसे बहुत कम पैसे मिलते थे अपने इस काम के दुरान उसने अपने सातियों के साथ इस प्रावस नामक पेड़ों से गिरने वाले इस इससे जो रश निकलता था जिसे सहद या गम कहा जाता था उसे चवाना शुरूप कर दिया था परन्तु उसमें एक खरावी यहां थी यहां गम सीग रही अपनी लोच खो देता था ऐसे में उसे चबाने का आनंद भी खत्म हो जाता था जान ने इस गम को लचीला बनाने के लिए इस टोप पर इसे पकाना शुरू कर दिया था जान ने अब इसमें विविद्न परकार के मिश्रन करने शुरू किये जिससे की यहां परियोग सपल रहे उसके द्वारा बनाय गया यहां गम न सिर्फ देर तक टिकता था बलकि वह खुस्बूवाला भी था अब उसने जाडियों को काटने का काम छोड़ दिया था और अपना ध्यान इस्प्रूस गम पर केंद्रित कर दिया जान के द्वारा बनाय गया यहां गम छोटी-छोटी छड़ों में होता था जो मोम लगे कागज में होती थी शीगर ही जान को ख्याती मिल गई अब जान हजारों डॉलर कमाने लगा अपने इस आश्चरे जनक उत्पात से जानने अपने व्यवसाई में पहले वर्स में ही पांच हजार डॉलर सुद्ध लाप के रूप में प्राप्त किये और यह चिंगम विश्व प्रसिद्ध हो गया यह थी चिंगम की कहानी जिससे चिंगम देश वीद windows में प्रसिद्ध हो गया और आज बहुत चाहों से हर देशों में चिंगम खाया जाता है चिंगम से दातों की सपाई भी हो जाती है और चिंगम चबाने से दातों की exercise भी हो जाती है चिंगम बनाने वाला कोई और युवक कोई और नहीं बल्कि 21 वर्षी नौजवान जान वी कर्टीस था मैं सुमन मेडम का बहुत बहुत घन्यवाद देदा चाहता हूं कि आज यह हमारे वीट में उपस्ति तुरी और उन्होंने हमको आगे को इत्यास के बारे में पकाना की आले का है इसके साथ मैं आपका बहुत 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 दिश्यवाद आना चाहंगा और यह उमीद पर ना मेरे साथ आज मौझूद थी सुमन मेडम जो कि इंटर कॉलेज में लख चाहती थी समय की कमी के चलते यह आना ही पाई थी लेकिन आज इनकी जिद्ध थी कि मैं इनके चैनल में आऊंगी तो आज यह हमारे चैनल में मौझूद थी मैं इनका बहुत-बहुत सुक्रिया आदा क करता चाहता हूं और मैं आपसे फिर मिलूंगा एक नए वीडियो को लेके तब तक धन्यवाद बाई बाई नमस्कार